हर वर्ष की बांते इस बर्ष भी मिल्क फेडरेशल चक्कर प्लांट द्वरा सेरी मच मंडी में स्ट्रॉल लगाया गया है जिसका शुवारम एडियम मंडी श्रबन मांटा द्वरा किया गया है आपको बता दें कि करोना महमारी से बचने के लिए लोगों ने अपना ध्यान रोग प्रती रोदक शमता बढ़ाने पर केंदरित कर रखा है गीव पनीर खाकर लोग इमूनीटी बढ़ा रहे हैं इसते मार्किट में गीव पनीर की मांग एका एक बढ़ गई है आपको बता दें कि इस बर्ष मिल्क फेडरेशन चकर प्लांट ने 500 किंटल मिठाई बनान का लक्षे रखा है लोगों के सुझाब पर फेडरेशन ने ड्राइप पेठा, बेसन के लड़ू, बिस्कुट, गिफ्ट पैक और रोयल पैक भी तयार किया है विलक्ष में इंपैट की ओर से जो हर बार यहां मंधी में स्टॉल लगता है हर बार हम देखते है कि कफी जादा लोगों का रुजहान जो इस टॉल पे रहता है और कफी जादा बिक्री मिल्क फेडरेशन उती है इस पार बियर स्टॉल यहां पे लगाया गया है और प्रोडक्शन भी इस वाद जो है पांच गॉंटल जारा प्रोडक्शन की गई है कि हर पार इत्री डिमांड यहां पर रहती है कि हम देखते हैं कि बाद में मिल्क पेट की मिठाई हैं इस वर करोना की वज़े से एक हमें यह है कि जिस तरह लोग को प्रोड़क्शन के बाहर से जो फ्लाई आली है इसको खिदने में भी गुरेज करेंगे आप च्अ के अपक्शन की मिठाईअ को बनी उइए और की इसमें अएतियात की गही है कि कोई ये उस तरह करौना अइंचेह पेड़की आफ्जू है और ऑपर स्थैद की मिठाईएं करते हैं कि इस तरह सब्सक्राइब करते हैं कि सरप्रतम में मंडी वासियों प्रदेश वासियों को दिभावली की शुब काम नहीं देंगा मैं राकेश पाठक वरिस प्रबंदक मिल्क प्लांड में चक्कर में तनात हूँ जैसा कि सबी को गयात है कि मिल्क वैड दिवाली के शुब अपसर पर हर वर्ष मिठाईया बनाती हैं और इस बार हमने लगवाग पांसो कॉंट्रल मिठाईया बनाने का लक्षे रखा है और हर सेरी मंच के उपर हम यह स्टॉल लगाते हैं ताकि मंडी की जनता को शुद्ध देशी की मिठाईया मिल सकें तो आज इस स्टॉल का विधिवित रूप से तो गाटरन माननी है एडियम होदे दोरा किया गया है हमने पिछले पिछले वर्ष एक सजेशन बॉक्स रखा था ज गिफ्ट पैक भी तियार किया है और जो बेकरी के आइटम्स है 400 ग्राम और 800 ग्राम के अंदर भी अप्लब्ड किया है यह सब ही मिठाईया मारे मिल्क प्लांट शिमला में बनती है और पूर्य प्रदेश के अंदर वित्त की जाती है